दोस्तों यूट्यूब से जो आर्णिंग होता है वो आर्णिंग हाथ में पाने के लिए हमलग बहुत चीन की दिरहाता है मतलब कई से मिलेगा कब मिलेगा किस के थ्रू मिलेगा दोस्तों क्या है ना YouTube का earning पहले आपका AdSense में एड होता है उसके बाद आपका bank account में transfer हो जाता है इसके लिए आपको AdSense के साथ bank account को attach करना होता है दोस्तो यह है सबसे बोड़ा problem bank account को कब attach करना है, कई से करना है, कौन सा bank का account होना चाहिए किस टाइप का account होना चाहिए, किसका नाम में account होना चाहिए, इस वभी चीज़ दोस्तो यह problem गाउं का लोग ज़्यादा फिस करता है क्योंकि गाउं में तो sub bank मिलता नहीं है, अगर मिल भी जाता है तो यह facility नहीं मिलता है जो ठीक है, मैं मान लिया, आपका गाउं में sub bank available, आप bank में गया, manager को जाके पुछा, sir, adsense से payment पाने के लिए मुझे account खोलना है उसको तो कुछ समझ में नहीं आएगा, तो आप उसको एक घौंटा से समझाए उसके बाद manager ने बोला, भाई एक facility मेरा bank में नहीं है, आपको इस दूसरे bank में देखे ऐसे आपका दो तीन दिन बरबाद हो जाएगा दोस्तो इस सबी problem का solution मैंने इस वीडियो में बाता ना बलाओ अगर आपको जानना है तो वीडियो को लास्ट तक देखे दोस्तो जब आपका एडसेंस अकाउन में 10 दोलर और 10 दोलर से ज़्यादा बैलन्स जाएगा तब आप bank account को एड़ कर पाऊगे और जब एडसेंस का बैलन्स 100 डॉलर कोस्ट कर जाएगा तो आपका बैलन्स अपका bank में टांसफर हो जाएगा अपका गाउं में जो bank है उसका manager को जाके पुछिए उस bank में sweet facility है या नही है अगर है तो उसको sweet code मंगिए और उस code को आप लिख लिजिए क्योंकि ये जो code है ये आपको बात में जरूरत पड़ेगा अगर आपको इसके बारे में और कुछ जानना है तो manager को detail में पूछ लिजिए बास आप अपने उस bank में एक saving account खोल लिजिए इधर आपको एक बात याद रखना होगा आपका adsense account जिसका नेम पे है उसी का नेम पे saving account खोलना होगा एकाउंट खोलने के बाद 2-3 दिन में आपको password मिल जाएगा actually bank पर depend करता है कब password देगा password मिलने के बाद आप adsense account को login कर लिए login करने के बाद setting पर क्लिक किए आप देखिए इधर बहुत सरा option है आप थोरा निची जाएए payment पर क्लिक किए आप देखिए how you get paid एज option है इधर लिखा हुआ है add payment method इधर क्लिक किए देखिए यह जो form है इसको आपको flip करना हो यह बहुत simple है इसमें जो जो information चाहिए सबी information आपका bank का password से मिल जाएगा आप इसको simply flip किजिए account holder जो name है आपका password में वह इधर लिख दीजिए bank का जो name है वह भी लिख दीजिए आप इतर देखिए स्वीप कोड है आप बैंक से स्वीप कोड लिया था उस वह स्वीप कोड को इधर अपको टाइप करना हो आप ठीक से टाइप कीजिए एक भी information गलत नहीं होना चाहिए फिलाप करने के बाद आप फिर से एक बास चेक कर लेजिए एकाउन नामबर जो जो है सबको चेक कर लेजिए चेक करने के बाद इस शेप option पर click करके इसको save कर लेजिए देखे इधर आपको option save हो गया है आपको bank account add हो गया है आप चूज payment method इधर क्लिक कीजिए क्लिक करने के बाद इधर जो option है क्राइमार को स्रेट कर लेजिए रस आपका काम हो गया है दोस्तो हर मैने के 22 तरह के बाद payment issue होना start होगा उसका 2-3 दिन बाद आपका bank में transfer हो जाएगा दोस्तो आप लोग को मैंने 2 bank suggest करता हूँ पहला है access bank दूसरा है ICICI bank अब इस दोनों में से किसी एक में icon करना कुछिस कीजिए क्योंकि यह जो bank है यह बहुत जली international money के transfer करता है दोस्तों बहुत बहुत सुक्राइब देखने के लिए अगर मेरा वीडियो से आपको help मिला तो फिर इसे like कीजिए और आपका फ्रेंड के साथ इसे share कीजिए comment में आप मुझे thank you लिए क्योंकि आपका comment देखकर मुझे बहुत खुसी मिलता है अगर आपको प्रिफ़ा है तो मेरे चैनल को आप साब्सक्राब ही कर लेजिए